तो प्रिय छात्रों, आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में लेके आ चुका हूँ आपका यहाँ पे देख सकते हैं आपका हाई स्कूल, आपका एग्जामिनेशन, आपका विषय आपका संस्कृत, आपका ये संस्कृत का पेपर है। यहाँ पे 8 मार्च को आपको जो होने वाला है, तो एक ऐसा पेपर यदि आप ये पेपर यहाँ पे 8 मार्च पेपर के लिए आप तैयार करते हैं तो आप सिंपल तरीके से आप यहाँ पे 60 से लेकर आपके 80% क्वेश्चन आपके इस आपके पेपर से यहाँ पे कंप्लीट हो जाएंगे। देख सकते हैं आपका पूरा पेपर आपको यहाँ पे दिया गया, निर्देश दिया है और इसके बाद आपको मैं यहाँ पे टोटल आपके पूरे पेपर आपको मैं दिखा दूंगा और साथ में आपको इस पेपर का आपको एक ही वीडियो पर आपको कंप्लीट आपको सोल्यूशन मिलने वाला है। तो आपको वीडियो पर लास्ट तक बने रहना, बिल्कुल आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं टोटल आपके इसमें 19 क्वेश्चन है, 8 आपका पेज है और आपका ये विषय संस्कृत का आप सामान्य का यहाँ पे पेपर है। तो चलिए आपको यहाँ पे दिखाते हैं, 3 घंटे आपको समय दिए गए हैं और आपको 80 अंकों का आपका ये पेपर है, ठीक है। सबसे पहले आपको यहाँ पे निर्देश पढ़ लेने हैं। निर्देश क्या लिखा है, सर्वे प्रश्न अनिवार्य संति, यानी सभी प्रश्न करना अनिवार्य है और प्रश्नों के सम्मुख उनके अंक यहाँ पे प्रदत्ता मतलब प्रदान किए गए हैं, ठीक है। तो देखिए आपका सबसे पहले क्वेश्चन आता है, आपका सही विकल्प आपको चुनकर इनके आपका आंसर करना है। तो पहला क्वेश्चन लिखा है गत्वा इतिस्मिन पदे आपका प्रत्यय, ठीक है। 6 नंबर क्वेश्चन आपका आता है, तो गत्वा में कौन सा आपका यहाँ पे प्रत्यय होगा, आपका राइट आंसर आपको इसमें त्वा प्रत्यय आपको लगा देना है। इसके बाद क्वेश्चन तुमुन प्रत्यय युक्तम पदम अस्ति, तो तुमुन में कौन सा मतलब तुमुन जो है किस आपका पद में आपका यहाँ पे प्रत्यय आपका हो जाएगा। तो तुमुन देखिए आपको यहाँ पे लिखा है हस्तुम, ठीक है। तो आपको इसमें राइट आंसर आपको यहाँ पे सेकंड आपको हस्तुम लगाना है। इसके बाद आपका तीसरा क्वेश्चन देखिए यहाँ पे आदाय इतिस्मिन पदे आपका प्रत्यय, यानी आदाय में पूछा गया आपका कौन सा यहाँ पे प्रत्यय होगा। तो छात्रों आपको इसमें आंसर आपको इसमें लेप प्रत्यय आपको लगा देना है और वीडियो को दिल से लाइक कर देना है। ये आपका ऐसे पेपर है जो आप यहाँ पे करने के बाद फाइनली आप यहाँ पे 8 मार्च के पेपर में बहुत सिंपल तरीके से आप यहाँ पे सारे के सारे क्वेश्चन लेके आओगे, आपके 80 में से 80 नंबर आएंगे यदि आप ध्यानपूर्वक ये क्वेश्चन पढ़ते हैं और इनके अंदर आंसर जो है आप अच्छे तरीके से कंठस्थ कर लेते हैं, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन चौथा, गतः इत्यस्मिन् पदे प्रत्यय, ठीक, गतः में आपको बताना है कौन सा प्रत्यय होगा। तो सिंपल सा आपका आंसर यहाँ पे देखिए आपको तय प्रत्यय आपका यहाँ पे आपका तीसरा नंबर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन देखिए अंगा नंबर, अयम बालका वीरा इत्यस्मिन् पदे आपको वाक्य में विशेष पदम बताना है। तो सिंपल तरीके से आपको आंसर देखिए इसमें जो आपका क्या है विशेष पदम की बात कर रहे हैं, तो विशेष पद आपका इसमें सिंपल सा क्या है आपको इसमें आपको वीर आपको आंसर करना है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन यहाँ पे क्रुद्धा सिंहे वने बसति अस्मिन पदे विशेषण पदम बताना है। तो आपको इसमें विशेषण पद आपको सिम, सिंपल सा आपको इसमें आपको देखिए क्रुद्धा आपको यहाँ पे ये आपका मतलब भाई क्रोध करता है, वन में शेर यानी वन में क्या करता है निवास करता है और क्रोध करता है, तो यानी आपका जो क्रोध है ये इसका आपका तो बच्चों पढ़ाई में डाउट्स आते हैं, सॉल्व नहीं हो रहे हैं तो घबराओ मत, इसका सोल्यूशन है डाउटनट ऐप। जिस भी सवाल में आपका डाउट है उसका फोटो खींचो, क्रॉप करो और पाँच सेकंड के अंदर अंदर आपको वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री। अब आप पूछिए अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी, चाहे आपका क्लास छठी से बारहवीं, आई I T J double E या फिर नीट का हो या फिर C B S E, UP Bihar Rajasthan या फिर अन्य स्टेट बोर्ड का हो, कोई भी सब्जेक्ट का हो, physics chemistry math biology science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे सिर्फ डाउटनट ऐप पर। तो साथ ही डाउटनट पर चल रही है क्लास नौवीं से बारहवीं आई I T J double E NEET के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेज, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों से बच्चे लेकर आए हैं रैंक वन। तो आज ही डाउटनट इंस्टॉल करें और अपने सभी डाउट्स भगाओ और टॉप रैंक ले आओ। विशेषण हो जाएगा। और विशेष क्या होता है भाई, किसके बारे में बता रहा है कि आयम बालका वीरा, तो ये आपका उसका विशेष बता रहा है कि भाई वीरा है, ठीक है, ये वीर आपका बालक है। और इसके बाद आपको यहाँ पे आता है रिक्त क्वेश्चन, तो क्वेश्चन ध्यान से देखना, यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन आता है यहाँ पे सलीला इसमें पर्याय पदम। सलील मतलब क्या होता है आपका यहाँ पे पवन होता है, नीर होता है, ठीक है, आपका जो आपका वायु होता है, समीर होता है। तो सिंपल सा देखिए आपको इसमें क्या होगा, सलील मतलब आपको यहाँ पे यानी कि आपका जल का होता है, ठीक है, तो जल का आपको यहाँ पे होगा, तो आपका पहला वाला आंसर इसमें सही होगा। सात नंबर क्वेश्चन है। और इसके बाद ख नंबर क्वेश्चन, पवना इतिस्य पद पर्याय पदम, इस पवन का पूछा गया आपका पर्याय पद क्या होगा, तो पवन का मतलब होता है आपका यहाँ पे वायु, ठीक है, आपको ये करना है। इसके बाद सुकर्म इतिस्मिन आपको विलोम, सुकर्म देखिए सुकर्म लिखा है, क्या लिखा है, सुकर्म का आपको विलोम पद, तो आपको यहाँ पे क्या हो जाएगा, सुकर्म का आपका यहाँ पे हो जाएगा दुर्वहम, ठीक है, आपको आंसर यहाँ पे आपको दुर्वहम करना है। इसके बाद देखिए घर नंबर क्वेश्चन, अस्तमय इति से आपको विलोम पदम, मतलब कि आपको अस्त हो रहा है, ठीक है, तो अस्त का क्या होगा आपका यहाँ पे उदय होगा, सिंपल सा आपका आंसर हो जाएगा। अंगा नंबर को उसका क्वेश्चन देखिए, कृषकाय डैश डैश आसीत, तो देखिए क्या होता है आपको यहाँ पे आंसर अभियुक्ता आपका यहाँ पे हो जाएगा। और इसके बाद देखिए चार नंबर क्वेश्चन, चौरा डैश डैश आसीत, तो चौरा क्या होता है आपका यहाँ पे विपक्षी आपको आंसर करना है। इसके बाद क्वेश्चन छह नंबर, बातचीत डैश डैश भवेत, तो आपको यहाँ पे अबकर्ता आपको यहाँ पे आंसर करना है, ठीक है। चलिए आपका यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर हो चुका है। अब चलते हैं आपके तीसरे क्वेश्चन, आपको यहाँ पे सही जोड़ी के क्वेश्चन युग मेलम कुरु, ठीक है। छह नंबर क्वेश्चन आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है, आपको पूछा गया है वालके, तो वालके क्या है आपका यहाँ पर षष्ठी विभक्ति है या फिर आपका यहाँ पे द्वितीय विभक्ति है। तो आपको देखिए यहाँ पे सिंपल सा देखिए, आपको हर क्वेश्चन का आपको मैं आंसर बता रहा हूँ। तो देखिए आपका यहाँ पे इसका आंसर करना है छात्रों, आपको वालके का हो जाएगा आपका सप्तमी आपका विभक्ति, ठीक है, आपको सेकंड में आंसर करना है। और इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे लिखा है लत्या, तो लत्या क्या है आपका, तो लत्या में आंसर आपको यहाँ पे सिंपल सा आपको यहाँ पे तृतीया आपको विभक्ति आपको इसमें करना पड़ेगा। और इसके बाद अहम, तो अहम का आपका यहाँ पे ये आपका प्रथम आपका विभक्ति हो जाएगा। इसके बाद तौ, तौ की बात करें तो ये आपका है षष्ठी विभक्ति, ठीक है, तो आपका होता है यहाँ पे षष्ठी विभक्ति में करना है। और इसके बाद प्रहारा, तो देखिए प्रहारा में आपका यहाँ पे प्रा आपका उपसर्ग है। और इसके बाद अपवाद, तो अपवाद में आप, आपका यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे चौथा करना है आपको, अप इसमें आपका उपसर्ग हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपका यहाँ पे आपका एक वाक्य में आपको उत्तर लिखना है। तो आपका ये बहुत सिंपल है। आपको देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, बाध्य धातु, आपको इसमें लट लकार का आपका मध्यम पुरुष आपका बहुवचन करना है। तो सिंपल सा आपको आंसर इसमें आपको बदत लिखना है। और सेकंड क्वेश्चन ख नंबर देखिए, अस धातु लट लकारा प्रथम पुरुषा एक वचन, तो इसका आंसर आपको यहाँ पे भवती करना है। और इसके बाद तीसरा क्वेश्चन ग नंबर, लभ धातु लट लकार उत्तम पुरुष आपका बहुवचन, तो आपको इस सात नंबर क्वेश्चन देखिए, आपको इसमें आंसर आपको लभे करना है। और घ नंबर क्वेश्चन गच्छति क्रियापदे का धातु लिखत, आपको यहाँ पे घ का आंसर आपको इसमें गम कर देना है, ठीक है। गच्छति में आपका यहाँ पे आपका गम धातु होगा। और अंगा नंबर क्वेश्चन देखिए, सदाचारा एवं परमधर्मा, इसमें आपको अव्यय बताना है। तो अव्यय क्या होता है, जो खर्च नहीं होता है, मतलब इसमें आपका एव यहाँ पे अव्यय हो जाएगा। और यहाँ पे तत्र विद्यालय अस्ति अस्मिन वाक्य अव्यय, तो आपको इसमें अव्यय बताना है। तो अव्यय आपका सिंपल सा देखिए आपको यहाँ पे तत्र आपका इसमें अव्यय हो जाएगा। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन छह नंबर का, अथ कथा आरंभ अस्मिन पदे अव्यय पदम, तो आपको इसमें भी आपको अव्यय बताना है, आंसर आपको यहाँ पे आपका अथ हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद चलते हैं आपके यहाँ पे पांचवा क्वेश्चन, आपको सत्य और असत्य के क्वेश्चन, ठीक है, आम और ना में आपको आंसर देना है। छह नंबर क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन विद्यालय इत्यस्मिन् पदे दीर्घ स्वर संधि, देखिए तो विद्याधन आलया आपको यहाँ पे दीर्घ स्वर संधि का उदाहरण आपको यहाँ पे आम करना है, ठीक है। और इसके बाद देखिए आपको यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन मनोरथा इत्यस्मिन् पदे आपको व्यंजन संधि, क्या यहाँ पे मनोरथ पे आपको यहाँ पे व्यंजन है, तो नहीं है, क्योंकि मन धन आपका रथा यहाँ पे आपका विसर्ग है, तो आपको यहाँ पे ना करना है। और इसके बाद तीसरा क्वेश्चन जगदीशा इत्यस्मिन् पदे आपको व्यंजन संधि क्या नहीं है, तो जगत धन इस आपका इसमें व्यंजन संधि ही होता है, तो इसलिए आपको यहाँ पे आपका क्या करना है, आपको इसमें असत्य करना है, ठीक है, आपको यहाँ पे ना करना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन आपको देखते हैं कौन सा आपको यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए क्या नहीं है तो आपको यहाँ पे आम करना पड़ेगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन यहाँ पे घ नंबर का देखिए, राजपुत्रा इसमें पदे तत्पुरुष, तो क्या इसमें आपके तत्पुरुष है, तो राजा का आपका पुत्र है, तो आपको यहाँ पे आपको आम करना पड़ेगा। इसके बाद लास्ट यहाँ पे देखिए यथाशक्ति की बात करें तो यथाशक्ति में देखिए आपको ये अव्ययी भाव का आपको उदाहरण है शक्ति के अनुसार, ठीक है। आपको जहाँ पे आपका अव्यय पद आ जाए यथा तव है अत्र, ऐसे शब्द आपके अव्ययी भाव कहलाते हैं। आपका ये सत्य करना है मतलब आपका आम होगा। और लास्ट आपका यहाँ पे पंचवटी इस पदे आपको द्वंद्व समासा, तो पंचवटी में देखिए सिंपल सा है आपका संख्या बाई शब्दों में आपका द्विगु समास होता है, लेकिन आपको यहाँ पे द्वंद्व किया है तो आपको यहाँ पे ना करना है, ठीक है। तो आपको ये क्वेश्चन हो गए। अब चलते हैं आपको यहाँ पे देखिए आपके छठा क्वेश्चन से स्टार्ट होता है आपको क्वेश्चन आंसर, ठीक है। आपको यहाँ पे सभी क्वेश्चन के आपको संस्कृत भाषा में आंसर देने हैं, तो यहाँ पे छठा क्वेश्चन देख लो और इसके बाद सातवां क्वेश्चन और आपका यहाँ पे आठवां, ठीक है, और इसके बाद आपका नवा दसवां, ये सारा क्वेश्चन देख लीजिए, ग्यारहवां बारहवां, ठीक है। आपको इसमें बा आपको इसमें वाच्य परिवर्तन करना है। और आगे क्वेश्चन आपको इसमें कौन किससे कहा ये क्वेश्चन, और आपको यहाँ पे टोटल क्वेश्चन देखते जाइए। आपका अठारहवां क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट होगा, ठीक है। और इसके बाद आपका यहाँ पे उन्नीसवां क्वेश्चन आपका रिक्त स्थान दिया गया है, तीन नंबर क्वेश्चन आपको ये क्वेश्चन, और साथ में आपको यहाँ पे एक श्लोक लिखना है। बीसवें क्वेश्चन में देख सकते हैं आपको पार्ट से आपको चार नंबर क्वेश्चन, दो आपको श्लोक लिखना है। और इसके बाद आपको यहाँ पे छुट्टी के लिए आपको एक आवेदन पत्र लिखना है, प्रार्थना पत्र आपको लिखना है, तो ये क्वेश्चन। और जन्म दिवस के लिए आपको यहाँ पे अपने मित्र को आमंत्रण के लिए एक पत्र लिखना है, आपको ये क्वेश्चन। और आपको यहाँ पे एक गद्यांश दिया है, इसके आंसर। और साथ में आपको यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन देखिए, आपका तेईसवां क्वेश्चन, आपको इसमें संस्कृत भाषा में आपको निबंध लिखना है, संस्कृत भाषा महत्वम या फिर पर्यावरण आपका महाकवि कालिदास। तो आपको यहाँ पे संस्कृत भाषा का महत्व का आपको अच्छे से यहाँ पे आपको रट लेना है। आपको नेक्स्ट वीडियो पर आपको मैं सेकंड पार्ट लाकर इन सभी क्वेश्चन के आंसर देंगे और वीडियो में आपका यहाँ पे बेहतरीन तरीके से आंसर बताएंगे और गर्दा उड़ा देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत। वीडियो को लाइक करिएगा, साथ में आपको चैनल को कर सब्सक्राइब।